इसका उद्देश है चीन की वस्तुएं जो भारत के अंदर आ रही है उसकी गुस्पैट को रोखना और जिस परकार स्वेदेशी चीजों का हम लोग उप्योग नहीं कर रहे हैं उनको उप्योग में लाना और स्वेदेशी चीजों को उप्योग में लाते हुए चीनी करना और सुवेदेशी को बढ़ावा देना इस परकार का एक कार्य करम इस्रैली के माध्यम से किया जा रहा है यह एक स्वेदेशी के तत्युधान में हो रही है और जिसके माध्यम से चीन को हम जताना चाहते हैं कि भारत आज भी मजबूत है भारत तुमारी कमर तोड़ने मे सक्षम है इसरेली के बाद क्या लगता है आपको जो देशनी बेरोजगार किसमें है और दोगों की तहली स्कति होती है उसमें परिवर्तन आएगा क्योंकि हमारे स्वेदेशी उद्योगों को बढ़ावा मिलेगा स्वेदेश उद्योग का आगे जो लोग बेरोजगार जिस परकार चीन ने हमारी मार्कीट में अपना प्रभाव जमाय था उस प्रभाव को इस स्वेदेशी रैली के माध्याम से उखाड भैकने का काम हम सभी स्वेदेशी भक्त करेंगे